युवा के लिए काम कर रहा है मोदी, युवा के लिए डेवलपमेंट कर रहा है मोदी, युवा के लिए जो फ्यूचर का काम कर रहा है वो मोदी। तो वोट rahul gandhi को तो जाने से रहा।
इनके बाप दादा भारत तोड़ने का काम करते थे, ये भारत जोड़ने का नौटंकी कर रहे हैं।
मैं दावे से कह सकता हूँ rahul gandhi इंडियन पॉलिटिक्स के लिए सही आदमी नहीं है। इंडिया एक बहुत वास्ट कंट्री है, इसके लोग rahul gandhi को नहीं समझ पाए आज तक, rahul gandhi लोगों को नहीं समझ पाया, तो उसका इस देश में कोई काम नहीं है मेरे हिसाब से, उनको वापस बाहर चले जाना चाहिए।
rahul gandhi तो युवा ही नहीं है, वो खुद पचास साल से ऊपर है, वो खुद बूढ़ा है।
पप्पू पप्पू ही रहेगा, वो कूली का काम कर ले चाहे कुछ भी काम कर ले, वो ढोंगी रहे तो ढोंगी ही रहेगा।
ये मेहनत 2014 से पहले कहाँ थी? 2014 से पहले कभी बक्से उठाते नहीं देखा, 2014 से पहले कभी टी शर्टों में नहीं देखा, 2014 से पहले rahul gandhi को कभी सड़कों पे भी नहीं देखा। rahul gandhi रहते कहाँ थे यही नहीं पता था। आम आदमी पार्टी का भ्रष्टाचार अभी हाल ही में खुला है, congress का भ्रष्टाचार अभी हाल ही में खुला है, 300 करोड़ प्लस, प्लस का जो घोटाला रहा है। युवा जो है समझदार है, वो एविडेंस पे बिलीव करता है, वो घटनाओं पे बिलीव करता है, और घटना यही दर्शा रही है कि मोदी ईमानदार है और बाकी विपक्ष जो है भ्रष्टाचारी है।
मोदी को इतना क्यों पसंद करते हैं?
क्योंकि मोदी जी राम को लाए हैं भाई, जो राम को लाए हैं उनको लाएंगे, सीधी बात है। जय श्री राम।
वर्ल्ड के अंदर इंडिया की जो आज पोजीशन है, जो वर्ल्ड के अंदर इंडिया को जो रिस्पेक्ट मिल रही है वो आज से पहले नहीं मिला करती थी। कुछ तो होगा उस खा-, खास उस नेता के अंदर जो आज इस मुकाम पे हम।
नमस्कार, मैं हूं ऋषभ अवस्थी, आप देख रहे हैं News Tank. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तमाम नौ जो नव मतदाता है उनसे बात की और उनसे आह्वान किया कि 2024 के आने वाले चुनाव से पहले आप मतदाता बनिए और 2024 के चुनाव में वोट कीजिए। ये तमाम युवा हमारे साथ मौजूद हैं, इन लोगों से बात करेंगे और आपको दिखाएंगे इस बार 2024 के चुनाव में क्या मूड है, युवा जो हैं वो इस बार किसके साथ जाने वाले हैं। क्या नाम है भाई?
योगेश वर्मा।
भाई योगेश भाई, युवा जो हैं आप लोग बीच में उन लोगों से बात करते होंगे, तमाम लोगों से, क्या मूड है इस बार जनता का, 2024 में क्या होने वाला है?
जनता का मूड स्पष्ट है, फिर से मोदी सरकार फिर से आने वाली है, क्योंकि डेवलपमेंट इतना हो चुका है देश के अंदर, बहुत ही अच्छे से सरकार काम कर रही है और जो भी यहाँ पे युवा आए हैं वो सारे बिल्कुल मोदी जी को समर्थन दे रहे हैं और आने वाले विकास कार्यों में उनको साथ समर्थन भी देंगे, योगदान भी करेंगे और नया वोटर अपना ही वोट भारतीय जनता पार्टी को देने को स्पष्ट है।
क्या नाम है भाई?
मेरा नाम अभिषेक त्यागी।
भाई क्या माहौल है इस बार और 24 में क्या होने वाला है?
24 में मोदी जी 400 पार हैं।
अच्छा,
हाँ जी बिल्कुल, क्योंकि राम मंदिर बन चुका है और हमारे युवा, हमारे युवा हमेशा मोदी जी को ही फेवर करते हैं। मैंने और अपना शुरू से ही वोट मोदी जी को दिया है और मैं मोदी जी का ही समर्थन करूंगा और हर बंदे को, क्योंकि मोदी जी राम को लाए हैं भाई, जो राम को लाए हैं उनको लाएंगे, सीधी बात है।
मोदी जी को इतना क्यों पसंद करते हैं?
जय श्री राम।
rahul gandhi कह रहे हैं युवाओं के साथ सबसे बड़ा ज्यादा अत्याचार हो रहा है, उनके साथ अन्याय हो रहा है, इसलिए हम न्याय यात्रा निकाल रहे हैं, युवाओं को न्याय यात्रा से जुड़ना चाहिए।
rahul gandhi खुद अत्याचारी हैं, उनकी सरकार ने हमेशा हमारे युवाओं पे, हमारे देश पे अत्याचार किया है, सीधी बात है। उन, उनसे, उनसे
rahul gandhi युवा ही नहीं है तो वो क्या? rahul gandhi तो युवा ही नहीं है, वो खुद पचास साल से ऊपर है, वो खुद बूढ़ा है, वो क्या युवाओं की बात उससे क्या हो गया?
कहते मैं टी शर्ट पहन के चलता हूँ,
टी शर्ट पहने, टी शर्ट तो कल हो गया, हमारे पापा भी पहन लेंगे तो वो बूढ़े थोड़ी हो, यंग थोड़ी हो जाएंगे,
वो सरकार खुद अत्याचारी थी और उससे बुरी अत्याचारी सरकार हो सकती है जो जिसका, जिसका जिसका प्रधानमंत्री हमारे राम जी की मूर्ति को बाहर फेंकने की बात करी थी उस बंदे ने, वो वो सरकार होती है, सरकार है मोदी जी की, जिन्होंने हमारे राम जी को लाए हैं और मोदी जी की।
फिर तो हम तो पैदा ही ना हुए।
पर rahul gandhi ने कहा कि मैं अपना जनेऊ जो है या अपने धर्म को अपने कोट के ऊपर पहन के नहीं चलता। मोदी जी अपना धर्म को दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, राम मंदिर जो है वो कोर्ट से मिला है, मोदी जी को क्रेडिट ले।
ये जो बता रहे हैं जनेऊ वाले, ये ढोंगी हिंदू, ये इनके बाप दादा सबको पता है किस धर्म के हैं, कैसे हैं, ये सब जनेऊ ढोंगी हैं। और ये मोदी जी की बात युवा क्यों पसंद करता है? मुद्रा लोन दे के युवाओं को रोजगार कराया, स्वनिधि दे के जो रेडी पटरी वाले बेचारे गरीब हैं उनको काम धंधा दिया है, स्टार्टअप करके नए जो पढ़े लिखे युवा हैं वे काम करें और साथ में औरों को रोजगार दें, इसलिए युवा पसंद करता है उनको मोदी जी को।
काम हो रहा है युवाओं के लिए,
हो रहा है, बिल्कुल काम हो रहा है, हो रहा है, हो रहा है।
युवा किसके साथ जाने वाले हैं?
मोदी जी के साथ जाने वाले हैं, इसमें पूछने की कोई बात ही नहीं है। मोदी मोदी।
ऐसा तो नहीं है कि यहाँ पे मोदी मोदी कैमरे के सामने बोल दे, बाद में बोर्ड जो है congress पे दब जाए।
नहीं नहीं सर, एक्चुअली देखो बहुत सिंपल फंडा है, हम लोग बहुत पढ़े लिखे बंदे हैं। रिसेंटली एआई लॉन्च हो रही है, एआई के जितने भी अपने, अ, क्या नाम है स्टूडेंट्स हैं सारे India से हैं और अमेरिका हायरिंग कर रही है यहाँ आके। अमेरिका के पास खुद एआई के वो नहीं है। अभी हाल में ही एप्लीकेशन डेवलपर इंडियन है, एआई आईटी में इंडियन है, तो आपको क्या चाहिए? बिजनेस तो यही है यार, क्यों भागे हम इधर से उधर?
फिर वो लोग कौन है?
यही हमारा
वो लोग कौन है? जैसे आपने कहा
ये सब मोदी ने किया है सर, ना ये congress के टाइम पे था, ना ये उसके टाइम पे था आपका। और दुनिया की सरकारें जात जातवाद में बांट रही है। भाई जातवाद में बिल्कुल मत डरो, आप एक हो, एक संकल्प करो और 140 करोड़ आप संकल्प करोगे ना तो फिर मोदी आएगा वापस। वोट फॉर मोदी, वोट फॉर।
क्यों लाना चाहते हैं आप वापस से मोदी को, क्या क्यों लाना चाहते हैं देश को बताएं।
इतना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो चुका है, अगर अब दोबारा लाएंगे तो आने वाला टाइम होगा। पहले एक एक बच्चा कहता था कि मेरे पास जॉब नहीं है, सबके पास जॉब है, किसके पास जॉब नहीं है बताओ?
बहुत सारे लोग ये बनाने की माहौल कोशिश कर रहे हैं विपक्ष की। देश के अंदर जब से मोदी सरकार आई है बिल्कुल रोजगार नहीं है, देश में गरीबी हो गई है और पढ़ाई लिखाई पे काम नहीं करते, मंदिरों पे काम करते हैं, इस तरीके का आरोप लगा।
देखिए, विपक्ष का काम जो है वो सिर्फ और सिर्फ झूठी नफरतें फैलाना है, युवाओं को भड़काने का काम विपक्ष के काम कर रहे हैं। जो काम 2014 से लेकर अभी तक नरेंद्र मोदी की सरकार ने कर दिया है। 2014 से पहले क्या ये, ये लोग करते थे? ये लोग भारत जोड़ो यात्रा के निकाल रहे हैं। ये बताइए भारत टूटा ही कहाँ है? इनके बाप दादा भारत तोड़ने का काम करते थे, ये भारत जोड़ने का नौटंकी कर रहे हैं। सिर्फ और सिर्फ rahul gandhi, जिसको हम rahul gandhi नहीं और पप्पू कहेंगे, rahul gandhi नहीं है पप्पू है। वो 50 साल होने के बाद भी, 52 साल होने के बाद भी अपने आप को युवा कहता है। उसके लोग, उनकी माता जो है सोनिया गांधी जी,
कह रहे हैं कि हमने इतने किलोमीटर पैदल यात्रा कर ली, हमने कुली बनकर के बैग उठा लिया, अभी भी आप पप्पू ही बोलेंगे।
देखिए पप्पू को पप्पू ही बोलेंगे, वो rahul gandhi नहीं हो जाएगा, पप्पू पप्पू ही रहेगा। वो कूली का काम कर ले चाहे कुछ भी काम कर ले, वो ढोंगी रहे तो ढोंगी ही रहेगा।
धीरज जी आगे एक बार ये युवा जो है तमाम लोगों से एक सवाल पूछने की कोशिश कर रहा है कि विपक्ष बार बार ये कहता है कि सबसे ज़्यादा जो किसी के साथ अन्याय हो रहा है तो वो युवाओं के साथ हो रहा है और युवा इस बार देश में बदलाव लाएंगे। क्या बदलाव की लहर है या फिर मोदी सरकार फिर से आ रही है?
देखिए, आज जो ये कार्यक्रम भी रखा गया था नव मतदाता सम्मेलन, मोदी जी ने राष्ट्रीय लेवल पे इसको रखा और आज लाखों करोड़ों की संख्या में नव मतदाता जो पहली बार वोट करने जाएंगे, उनको मोदी जी ने बताया कि आपका हक क्या है। जब आप कोई भी सरकार बनाना चाहते हैं या बनाने बनती है तो वो यंगस्टर के लिए, यूथ के लिए क्या काम करती है। तो इन 10 साल में जब चौदह, अ, 2014 में जब मोदी जी का चुनाव हुआ और वो जब जीत के आए तो सबसे ज़्यादा काम उन्होंने युवाओं के लिए किया। तो आज ये शक्ति दिखी युवाओं की, ये कोई खरीद के लाए हुए जनता नहीं है, ये वो लोग हैं जो मोदी जी से प्रभावित है, जो उनके अंदर लोकप्रियता है। यहाँ के स्टूडेंट थे, वो जानना चाहते हैं कि मोदी जी ने क्या किया, क्या-क्या माहौल तैयार किए। वो सारे स्टूडेंट ने आज सुना, समझा और म-, नव मतदाता जो कार्यक्रम है भव्य तरीके से सफल बना है। और सबसे अच्छी बात बताऊंगा, जो विपक्ष के लोग थे आज इस कार्यक्रम को देख के उनके मुंह पे तमाचा होगा कि इतना भव्य कार्यक्रम मोदी जी ने कितने कम समय में बनाकर तैयार कर दिया। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि युवा शक्ति बहुत बड़ी शक्ति है, इसको हम और स्तर पे लेकर जाएंगे।
चौबीस में कितनी सीटें आते देख रहे हैं?
अरे देखिए, हम तो जीत चुके हैं, सरकार बन चुकी है। बस हम ये जो नव मतदाता सम्मेलन था ये दिखाना चाहते हैं विपक्षी को कि हमारे सामने तो कोई पार्टी है ही नहीं, कोई अपोजिशन में बंदा है नहीं। हम 400 प्लस से सरकार दोबारा जबरदस्त तरीके से बनाने जा रहे हैं। आज ये नव मतदाता सम्मेलन का मुख्य कारण था, इसीलिए आज युवा यहाँ पर एकत्रित हुए थे।
उन्होंने तो कह दिया कि 24 के अंदर तो कोई लड़ाई नहीं है, 24 का चुनाव एकदम क्लियर है और मोदी जी आ रहे हैं। क्या ऐसा ही होने वाला है?
जी सर, बिल्कुल मोदी जी आ रहे हैं और मैं, अ, सर को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं कि उन्होंने हमारे कॉलेज में इतने बड़े, अ, कैबिनेट मिनिस्टर को बुलाया, तो बहुत बहुत धन्यवाद सर। मैं सर का बहुत बहुत आभारी हूं और मैं चाहता हूं कि ऐसे ही
इस बार किस तरफ जा रहा है, क्या मूड है?
सर युवा भी, मैं भी इस बार युवा मो-, वोटर हूं और मैं इस बार पहली बार वोट दूंगा सर। तो, अ, युवा अच्छे अपने राइट को समझ रहा है कि कहाँ पर वोट देना उचित है। मैं तो हमेशा से युवा मोदी जी के साथ जा रहा है और इस बार भी जाएगा और मोदी जी की ही जीत होगी। जय हिंद, जय भारत।
भाई आप भी युवा हैं, ये तमाम लोग आज जुड़े थे और मोदी जी से आप लोगों ने बात करने का मौका भी मिला। क्या कुछ खास रहा और क्या इस बार युवाओं का मूड है?
देखिए, सबसे पहली बात, युवा वोटर 60% है जैसा कि मोदी जी बता चुके हैं, और जब वोट मांगने की बारी होती है तब तो युवा को याद किया जाता है, लेकिन जब बारी होती है युवा के लिए काम करने की तब कोई काम नहीं होता। ये मोदी सरकार सुनिश्चित कर रही है कि इस बार युवा जो है वो डिसाइड करे किस तरीके से लगाम जाएगी पार्टी की। युवा जो है एक लीडर में अपनी खूबियां देखता है, ठीक है, जिस प्रकार युवा होगा उसी प्रकार की खूबियां देखेगा। अब उसको युवा डिसाइड करेगा कि वो किस नेता को चुनेगा। सीधी सी बात है।
मैनिफेस्टो में भी आप लोग अपनी राय दीजिए।
मैनिफेस्टो की राय देखिए जी, सबसे पहली बात तो मैं अपनी बात कंप्लीट करना चाहूँगा, युवा डिसाइड करेगा उसका नेता कैसा होगा। अब सीधी सी बात है, अगर युवा अपने आप में मोदी जी देख रहे हैं तो rahul gandhi जैसा नेता तो नहीं चुनने वाले वो। युवा के लिए काम कर रहा है मोदी, युवा के लिए वोट जो डेवलपमेंट कर रहा है मोदी, युवा के लिए जो फ्यूचर का काम कर रहा है वो मोदी, तो वोट rahul gandhi को तो जाने से रहा। और रही बात मैनिफेस्टो की, तो मोदी जी ऑलरेडी बता चुके हैं हमारे जीडीपी से लेके कि कैसे वो ट्रिपल होगी, कैसे हम वर्ल्ड की टॉप तीन जीडीपी इकोनॉमीज में आ जाएंगे। तो इस प्रकार कुछ ग्रोथ रहने वाली है।
आप कह रहे हैं कि युवा जो है डेवलपमेंट के साथ जा रहा है और डेवलपमेंट मोदी जी कर रहे हैं, पर rahul gandhi ये कह रहे हैं कि देश के अंदर जितना भी युवा है उसके अंदर गुस्सा है, आक्रोश है सरकार के खिलाफ और बदलाव की ओर युवा जाएगा। तो क्या rahul gandhi जी जो है वो गलतफहमी में है किसी तरह की, ऐसा कुछ?
देखिए, युवा के अंदर गुस्सा आक्रोश दोनों है, लेकिन मोदी सरकार के खिलाफ नहीं, congress के सरकार के खिलाफ है ये। ठीक है, ये आक्रोश युवा का के अंदर जो है, ये उनका जो अत्याचार रहा है पूरे टाइम पे, कांग्रेसियों का जो अत्याचार रहा है शुरू से, ये उस चीज़ के खिलाफ है। मोदी जी के ये जो आक्रोश है ये युवा मोदी जी के समर्थन में लेके जा रहा है। और अब जो आने वाले जो चुनाव होंगे 2024 के अंदर जो mp के चुनाव होंगे, उसमें इसका रिजल्ट अच्छे तरीके से आपको दिख जाएगा।
पर कह रहे हैं मोदी सरकार कह रहे हैं, वो rahul gandhi के आरोप लगा रहे हैं कि पूरी तरह से विपक्ष भी मिलकर के एक ही बात कह रहा है कि सबसे ज़्यादा महंगाई मोदी सरकार में हुई, रोजगार युवाओं को नहीं मिल रहा है, युवाओं के लिए नौकरियां नहीं निकल रही हैं, तो युवाओं की सबसे ज़्यादा हालत ख़राब है, तो युवा क्यों वोट देगा?
देखिए, ये तो बखूबी है कि जब एक नेता ईमानदार होता है तो विपक्ष इकट्ठा हो जाता है पूर्ण, पूर्ण तरीके से, क्योंकि एक इकलौता विपक्ष इतने ईमानदार नेता को हिलाने का दम नहीं रखता है। तो विपक्ष अब मिलके कुछ भी कहे, लेकिन सच्चाई हमारे सामने है। आम आदमी पार्टी का भ्रष्टाचार अभी हाल ही में खुला है, congress का भ्रष्टाचार अभी हाल ही में खुला है, 300 करोड़ प्लस, प्लस का जो घोटाला रहा है। तो आप बड़ी-बड़ी बातें करो उससे फर्क नहीं पड़ता। युवा नेता बहुत समझदार है, युवा जो है समझदार है, वो एविडेंस पे बिलीव करता है, वो घटनाओं पे बिलीव करता है। और घटना यही दर्शा रही है कि मोदी ईमानदार है और बाकी विपक्ष जो है भ्रष्टाचारी है।
तो इस बार कोई बदलाव का चांस है?
बदलाव का चांस यही रहेगा कि हाँ, अगर इन्होंने युवा के ऊपर ध्यान दिया है तो इस बार हम कुछ एक्सपेक्ट कर रहे हैं मोदी सरकार से, कुछ अलग हटके हमारे लिए किया जाए। और मेरे को ऐसा लग रहा है कि उनके माइंड में, उनके मैनिफेस्टो में कुछ ऐसा और इंक्लूड होने वाला है जो कहीं ना कहीं आगे जाके हमारे लिए काम आएगा।
पर बदलाव का मतलब कहीं ऐसा तो नहीं है rahul gandhi या उस तरफ बदलाव का मूड हो या फिर मोदी सरकार पे ही भरोसा फिर
देखिए, बदलाव का मूड ये नहीं है अब डायरेक्शन ही बदल दे पूर्ण तरीके से। बदलाव का मतलब ये हमारा ये है कि जो डायरेक्शन अभी चल रही है उसमें और इंप्रूवमेंट करेंगे हम, उसमें और ऊंचाइयां छुएंगे हम। बदलाव का मतलब ये रहेगा।
फिर से मोदी सरकार आएगी तो लगता है काम होगा और आ जाता है।
देखिए, फिर से मोदी सरकार आए ना आए उससे काम से मतलब नहीं है, लेकिन मैं इतना कह रहा हूँ जब तक मोदी रहेगा तब तक काम होगा।
अच्छा, इतना भरोसा कैसे है?
और भरोसा इसलिए है क्योंकि उस नेता को जो मैं देख रहा हूँ, परिवारवाद नहीं है उसके अंदर, नेता के अंदर परिवारवाद नहीं है। और, और बखूबी क्वालिटी आप देखेंगे इंटरेक्शन किस प्रकार करते हैं युवा से। वर्ल्ड के अंदर इंडिया की जो आज पोजीशन है, जो वर्ल्ड के अंदर इंडिया को जो रिस्पेक्ट मिल रही है वो आज से पहले नहीं मिला करती। तो कुछ तो होगा उस खा-, खास उस नेता के अंदर जो आज इस मुकाम पे हम।
पर वो, वो लोग तो ये कहते हैं कि परिवारवाद का जो आपने बात कही, वो कहते हैं मोदी का तो परिवार ही नहीं है, तो मोदी को कैसे पता कि परिवार वालों की क्या समस्याएं होती हैं, कैसे होती है, इसलिए तो मोदी सरकार चला नहीं पा रहे, कह रहे हैं इस तरीके से विपक्ष।
मोदी जी की, मोदी जी की खुद शादी हुई थी, लेकिन उन्होंने देश के लिए अपना परिवार त्यागा, ठीक है, तो परिवारवाद उनसे ज़्यादा तो कोई नहीं जान पाएगा। त्यागी जो होता है, जो त्याग करता है चीज़ों का, वो सबसे बड़ा एक धर्मी मैं उसको कहूँगा। और मोदी जी ने अपना त्याग करा है किसके लिए? देश के लिए, युवा के लिए और देश के डेवलपमेंट के लिए। और वो बखूबी इन 2014 के बाद से हमें बखूबी देखी जा सकती है वो चीज़ें।
आप लोग परिवार मानते हैं मोदी जी को अपना?
बिल्कुल हमारे परिवार है वो, हम उनको अपना परिवार मानते हैं, हम उनको चुनेंगे और वो हमारे लिए काम कर रहे हैं। यही तो होता परिवार के।
2024 का चुनाव आने वाला है, कुछ महीने बस बाकी हैं, क्या मूड है, क्या लोगों में राय है, जो आप लोगों के बीच में जाते हैं बात करते हैं, क्या दिख रहा है?
नहीं, अभी नतीजे जो अभी राजस्थान में और mp में और छत्तीसगढ़ में जो अभी नतीजे आए थे इलेक्शन के दौरान, आपने देखा ही था माहौल किस तरीके से बदलाव की ओर है और सरकार भी आपने देखी कितनी बहुमत से बनाई गई है। तो बाकी 24 के अंदर भी जो इलेक्शन के अंदर जो अभी सरकार बनाई जाएगी बहुमत से बनाई जाएगी और दूसरा 24 के अंदर तो है ही 400 पार का जो नारा है वो होकर ही रहेगा।
तो मोदी जी पे ही फिर से भरोसा जताएंगे?
नहीं, मोदी जी पे भरोसा है और भरोसा जताने के लिए जनता को कहने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जनता को पता है और विश्वास भी है मोदी जी के ऊपर। जो मोदी जी ने कहा है वो करके दिखाया है और ऐसा नहीं है कि मोदी जी जो कहते हैं वो करते नहीं है। सबसे ज़्यादा अगर देश के अंदर कोई प्रगति पर और कोई काम हुआ है और इतनी स्पीड से किसी ने कुछ आगे की तरफ देश को बढ़ाया है तो मोदी जी के नक्शे कदमों पर ही बढ़ा है।
ये भी कह रहे हैं कि राहुल गा-, rahul gandhi का इन्होंने एक बार भी नाम नहीं लिया और ना ही विपक्ष में कहा, तो आप लोगों को rahul gandhi की वो मेहनत नहीं दिखाई दी क्या? वो जो एक दावे कर रहे हैं बार बार कि हम टी शर्ट में पहन के घूम रहे हैं हम युवाओं के लिए, हम खेतों में जाकर के धान लगा रहे हैं, हम ट्रक में जो है बैठ करके जा रहे हैं, हम कुली बन रहे हैं, आपको लग रहा है ये सब काम आएगा या सिर्फ वैसे ही हो जाएगा जैसे पहला भारत जोड़ो यात्रा जो था उसका नतीजे कुछ और निकले जब चुनाव आए?
देखिए, युवा ये देख रहा है कि ये मेहनत 2014 से पहले कहाँ थी? 2014 से पहले कभी बक्से उठाते नहीं देखा, 2014 से पहले कभी टी शर्टों में नहीं देखा, 2014 से पहले rahul gandhi को कभी सड़कों पे भी नहीं देखा। rahul gandhi रहते कहाँ थे यही नहीं पता था। मैं दावे से कह सकता हूँ rahul gandhi इंडियन पॉलिटिक्स के लिए सही आदमी नहीं है। rahul gandhi बाहर की पॉलिटिक्स के लिए सही आदमी हो सकता है, लेकिन इंडियन पॉलिटिक्स के लिए सही आदमी नहीं है। इंडिया एक बहुत वास्ट कंट्री है, इसके लोग rahul gandhi को नहीं समझ पाए आज तक, rahul gandhi लोगों को नहीं समझ पाया, तो उसका इस देश में कोई काम नहीं है मेरे हिसाब से। तो जिस प्रकार उनका परिवार बाहर से यहाँ शिफ्ट हुआ है, उनको वापस बाहर चले जाना चाहिए।
तो ये न्याय यात्रा या भारत जोड़ो यात्रा, इससे कोई फायदा होगा?
देखिए, ये चीज़ें इनको पहले करनी चाहिए थी। अब भाव के साथ लोग बह रहे हैं, युवा भाव के साथ जा रहे हैं और वो भाव बहुत अच्छे तरीके से ग्रोथ डेवलपमेंट की तरफ जा रहा है। नरेंद्र मोदी जी ने जो वादे करे, हालांकि उसमें 2-3% लेट हुआ हो, लेकिन वो पूर्ण जरूर हुए हैं। राम मंदिर का अगर इन्होंने 2014 के बाद वादा किया था, वो हो सकता है उस टाइम पूरा नहीं हो पाया हो, लेकिन इस टाइम हम देख सकते हैं 2023 के 24 चल रहा है, 2024 के अंदर ये पूरा हो चुका है।
पर rahul gandhi अभी भी कह रहे हैं कि राम नाम की कोई लहर नहीं है देश में, ये सब बताने की ऐसी कोशिश हो रही है, ना मोदी लहर है ना राम लहर है, सिर्फ चुनाव की लहर।
देखिए, ये rahul gandhi उन चुनिंदा कुछ लोगों में से ही एक है जो खुद को सेकुलर बताते हैं, लेकिन सेकुलर का इनको मतलब नहीं पता है। इनके हिसाब से हिंदू धर्म का विरोध सेकुलरिज्म है, ये बहुत सारे युवाओं की भी गलत फैमिली है जो congress सपोर्टर है, उनके हिसाब से जो है सेकुलर का मतलब है कि आप हिंदू धर्म का विरोध करो और बाकी धर्म को वो करो, ठीक है। राम मंदिर एक सेंटिमेंट है हमारा और सेंटिमेंट वो पूर्ण हुआ है और पूरा का पूरा भारत इसके अंदर हर धर्म के सिख, सिख जो है उन्होंने भी बहुत बढ़ चढ़कर इस चीज़ में हिस्सा लिया है और ये क्लियरली सुनिश्चित करता है कि जो हमारे सेंटिमेंट्स को हर्ट करेगा, जो हमारे सेंटिमेंट के खिलाफ बोलेगा, उसका असर तय है राजनीति के अंदर। और rahul gandhi जी की वापसी मेरे हिसाब से तो अब बिल्कुल नहीं है, जहां है वो ज़मीन में दोबारा धंसते ही जा रहे हैं और उनकी वापसी का मेरे को कोई चांस दिख नहीं रहा है इस बार।